हेलो बच्चों, सभी को जय माँ सरस्वती। तो आज हम लोग बात करेंगे जनवरी के महीने में एक कमज़ोर छात्र जो अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ पाया, वो पढ़ाई कैसे करे, क्या पढ़े ताकि बोर्ड परीक्षा में एक अच्छा परसेंटेज फोड़ सके। देखो, वजह कुछ भी हो सकता है। हो सकता है आपका तबीयत खराब था जिसकी वजह से आपने पढ़ाई नहीं कर पाया हो। हो सकता है आपने पूरी साल मूवी देखी हो, मस्ती की हो, जिसकी वजह से आपने पढ़ाई नहीं कर पाया हो। लेकिन अब आप सोच रहे हो कि हाँ, जो बचा समय है बोर्ड परीक्षा को लेकर, हालाँकि समय बहुत ज़्यादा नहीं बचा है, लेकिन इस समय में एक सही तरीके से पढ़कर कम से कम एक सम्मानजनक परसेंटेज, कम से कम 80 प्लस परसेंट, 90 प्लस ना आ पाए, कम से कम 80 प्लस परसेंट हम ला सके। तो अब आपको कैसे पढ़ना चाहिए, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। एक बात ध्यान से रखना, गलतियाँ सबसे हुई हैं, होती हैं, एक बार आपसे हुई गलती तो पर, परेशान मत होना, लेकिन हाँ, ये अंदर से आप लोग संकल्प लेना कि गलती दोबारा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब होगी तो समय नहीं बचेगा खड़ा होने के लिए, बचने के लिए। मैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, ईमानदारी से सभी लोग बताना कि आपकी तैयारी कितनी हुई है अभी तक और किस सब्जेक्ट में कितनी हुई है, क्या आपको प्रॉब्लम करता है। कमेंट बड़ा होगा चलेगा, लेकिन आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप कमेंट करोगे उसी के अकॉर्डिंग हम आगे की क्लासेज आपको देंगे ताकि आपकी तैयारी बेहतरीन हो सके आप सभी लोगों की। इसलिए अगर आपकी तैयारी अच्छी है तब पर भी आप नीचे बताइएगा, नहीं हुई है जीरो परसेंट की तैयारी तो भी आप बताइएगा। आपके अपने बड़े भाई से बताने में क्या दिक्कत, क्यों आप डरते हो, शर्माते हो? मत शर्माना, आप सही से बताओगे तो हम उसके अकॉर्डिंग आपकी तैयारी, उसके अकॉर्डिंग आगे क्लासेज का प्लानिंग करेंगे, ठीक है। ये आपको करना है। और एक बात और मैं सभी से कहना चाहता हूँ, अगर आप ये सोचते हो कि जिस तरह से भैया हम पूरी साल दो घंटे चार घंटे पढ़कर है ना किया, उसी तरीके से जनवरी के महीने में दो घंटे चार घंटे पढ़ाई करोगे, तो आप इस वीडियो को देखो ही मत, क्योंकि भैया अब समय नहीं है, इसलिए आपको पूरा रणभूमि में उतरना पड़ेगा, दिन रात एक करना पड़ेगा, और हो सकता है एक आध रात आपको खड़े होकर पढ़ाई करना पड़े, इसके पीछे आपको नहीं जाना होगा, पूरा दिन रात एक करना होगा, दस घंटे बारह घंटे कम से कम मेहनत करना होगा। क्या मेहनत करने के लिए तैयार हैं आप, जरा बताइए, करने के लिए तैयार है ना? तो चलिए आपको मैं बता रहा हूँ कैसे पढ़ाई करना है। सबसे पहला काम, पढ़ाई शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा, टेंशन मत लो। ऐसे बच्चों को टेंशन ज्यादा होता है, मैंने देखा है। तो भैया सबसे पहला काम आपको करना है, हाथ जोड़ के मैं कह रहा हूँ, टेंशन मत लो। जो तरीका मैं बता रहा हूँ, जो चीज मैं आपको पढ़ने के लिए कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कहूंगा पूरी किताब पढ़ लो, मैं आपको वही चीज कहूंगा जो आप कर सकते हो, और मैं वाकई में अगर आप चाहोगे तो कर लोगे। तो टेंशन मत लो, जो मैं बता रहा हूं उसको करो आप। आप मेरे सभी छोटे भाई हो, आपको मैं भाई मानता हूं, इसलिए भैया अगर टेंशन लोगे ना, इससे बहुत सारी समस्याएं होती हैं दिमाग में, सर में, है ना, माइग्रेन जैसी रोग होती है, सर दर्द करने लगता है। एक बच्चा था पिछले साल, तो टेंशन लेके क्यों रोग पालना है, मेहनत करो जितना आपके हाथ में आ, है, जितना समय है उतने में लड़ो, एक बार दिल से लड़ो, जो होगा देखा जाएगा। हम भी लड़ेंगे, आप भी लड़ना, हम भी शाम को हमारी टीम भी खड़ी रहेगी आपके लिए, ऐसे नहीं कि आपको मैं छोड़ दूंगा। इसलिए तो मैंने कमेंट करवाया था, आपको बता रहा हूँ क्या तैयारी है आपकी। दूसरी बात, टेंशन नहीं लेना है, करना क्या है, पढ़ाई करना है भैया। टेंशन लोगे तो फिर कैसे पढ़ पाओगे, इसलिए आपको पढ़ाई करना है, टेंशन नहीं लेना है, ये आपको सोचना है। इसके बाद भैया मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आप ये सोच रहे हो कि आप पूरी किताब पढ़ लोगे तो नहीं पढ़ पाओगे, तो पूरी किताब पढ़ने के चक्कर में मत रहो, कभी भी किसी कीमत पे मत रहो पूरी किताब पढ़ने के चक्कर में। तो, तो पढ़ेंगे क्या, देखो अब समय नहीं किताब पढ़ने के लिए, इतना समय लो सर तो पढ़ें क्या हम, ये बताइए, किताब नहीं पढ़ना है तो, तो पढ़ना क्या है मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। देखो दो ही काम करना है आपको, दो काम से आप 80 प्लस आसानी से ले जाओगे, लेकिन इन दो कामों के साथ में एक तीसरा काम है जो कि लास्ट में बताऊंगा मैं, ठीक, वो काम आपको फाइनल काम की ओर लेके जाएगा। काम क्या है, काम नंबर एक है जो कि हमने पहले भी बता दिया है कि चैप्टर वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कैसे चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तैयार करने हैं। Sir chapter wise important question कहां से तैयार करेंगे, शांत रहो, आपको जहां से मिले, जिस चैनल से, जिस वीडियो से, जिस लेक्चर से मिले, आप उससे तैयार कर लो, लेकिन हाँ ईमानदारी से होना चाहिए। ये नहीं कि मतलब आप जाओ शुरू करें बढ़िया तीन घंटे में चैप्टर खत्म करने के लिए कह के आधे ही खत्म करके चले जाएं। ऐसे लोगों से दूर रहना, वो बस व्यूज के चक्कर में होते हैं, थंबनेल ऐसा बनाएंगे सब लोग क्लिक करेंगे, लेकिन लास्ट में मिलेगा क्या आपको, कुछ नहीं। तो थंबनेल पे उतना ही लिखना चाहिए जितना मिले। तो आप तीन घंटे समय भी बर्बाद किए, मिला तीन चैप्टर चार चैप्टर। तो इसलिए आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वहां से तैयार करना है। दूसरी बात आपको क्या करना है, पिछले चार से पांच साल, पिछले चार से पांच साल की जितने भी प्रश्न हैं पूछे गए, जितने भी प्रश्न पूछे गए सबको नहीं तैयार करना है, उसमें से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है भैया उसी को तैयार करना है। पिछले चार से पांच साल में जितने भी प्रश्न पूछे गए उसके में से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसी को क्या करना है, तैयार करना है। दूसरा काम आपको ये करना है। ये दो काम अगर आप ईमानदारी से कर लेते हो तो आप आसानी से फोड़ ले जाओगे 90 प्लस। 90 प्लस की मैं कह रहा हूं, क्योंकि अगर इतना तैयार कर लिए ना क्वेश्चन इसके बाहर ज्यादा नहीं जाएगा, बस क्या होगा ना थोड़ा सा घुमाएगा। अगर आप दिमाग को अस्थिर करके उस दिमाग को थोड़ा शांत करके काम डाउन से एग्जाम में सोचोगे तो आप कर ले जाओगे, कोई नहीं रोक सकता आपको। बस दो काम आपको करना, दो काम करना, कुछ भी नहीं पढ़े हो कर सकते हो, बहुत बड़ी चीज नहीं है ये दो काम करना आपको।
सर अगर आप एक जगह पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करके दे दें, पाँच साल के क्वेश्चन पेपर को करके दे दें तो बढ़िया है। देखो मैंने तो करवाया है, आप लोग देखे होंगे प्लेलिस्ट जाके देख सकते हो, यूट्यूब पे भी करवाया है, लेकिन अगर एक जगह आपको मिल जाए तो इसके लिए आपको थोड़ी सी सहयोग राशि देनी पड़ेगी। हालाँकि मुझे नहीं, वो गवर्नमेंट को देनी पड़ेगी। इस वरदान बैच में आपको पूरी चीज़ें हुई हैं। कुछ लोग अभी से अभी बैच लॉन्च कर रहे हैं कि जनवरी में नया बैच लॉन्च करेंगे और आपको पूरा पचास दिन में पढ़ा देंगे, है ना। जनवरी में नया बैच लॉन्च करेंगे, आपके एग्जाम तक पूरी तैयारी करा देंगे, कुछ नहीं होने वाला है। आप इस समय सोच रहे हो लाइव देख कर तैयारी कर लेंगे, एक कड़वी सच्चाई, लाइव कभी देखकर आप तैयारी नहीं कर पाओगे। आपको अपनी स्पीड को बढ़ाकर रिकॉर्डेड में जाना पड़ेगा, ये सच्चाई है। हम भी लॉन्च कर सकते हैं जनवरी में बैच, लेकिन मैं नहीं लॉन्च करूंगा। मैं जानता हूं, मैं, मैं पूरी ईमानदारी बरतता हूं इस सभी चीज़ों में। मैं अगर बैच लेकर आता हूं तो ऐप पे पूरी क्लास चलाता हूं, ऐसी बात नहीं यूट्यूब पे क्लास चला के ऐप पे दे दूं, करता हूं कभी कोई कमेंट कर दे मुझे, एक आना कमेंट कर दे। मैं बैच में जो भी कंटेंट होता है ऐप पे चलता है, इसी का पैसा लेता हूँ। पैसा लेता हूँ तो ऐप पे पढ़ाता हूँ, पैसा लेता हूँ तो ऐप पे पढ़ाता हूँ। और इतना तक अगर कोई यूट्यूब का वीडियो कोई बच्चा कर दिया कि हाँ सर इंपॉर्टेंट ये वीडियो इसको बैच में दे दीजिए, तो मैं बैच में देता हूँ, तो ऐसा नहीं कि वही यूट्यूब का लिंक उठा के दे दूंगा उस बच्चे को, मैं यूट्यूब का वीडियो डाउनलोड करके मैं कहते देता हूँ। ये कभी-कभी एक आध वीडियो के साथ ऐसा होता है, बच्चों के कहने पे देता हूँ। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हाँ सर ये अच्छा लेक्चर था, इसको दे दीजिए, हमको यूट्यूब पे जाके ढूंढना ना पड़े, यहीं पे मिल जाए चैप्टर में, हम तैयार कर लेंगे, रिवीजन कर लेंगे, तो ऐसा कर देता हूँ मैं कभी-कभी, है ना। और उसका पीडीएफ नोट्स होता है, ठीक है। तो भैया अब आपके पास इतना समय नहीं बचा है कि आप ये सोचो कि हाँ लाइव कर लेंगे पूरा सिलेबस को, कोई नया बैच ला रहा है उसको बैच को देख के लाइव कर लेंगे, तो भैया ये गलत है, आपसे वो पैसे चूसने का प्लान है और ये बेकार है। मैं जो बात करता हूँ सीधे सीधे कहता हूँ, आप इस बैच की तरफ जा सकते हो, मेरे वरदान बैच की तरफ, ये वाकई में आप लोगों के लिए वरदान साबित होगा, कोई इंजीनियरिंग नहीं, वाकई में वरदान साबित होगा आप लोगों के लिए। इसमें देखो, इसमें आपको पूरी चीजें मिल जाएंगी। आप इसमें आपको सबसे बड़ी बात कि आपको चैप्टर वाइज वन शॉट भी मिल जाएगा माइंड मैप के साथ में, डेली लाइव क्लास मिल जाएंगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, लाइव डाउट क्लास भी मिल जाएंगी, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लाइव क्लास, ऐसी बात नहीं पिछले साल का लेक्चर उठा के दे दिया हूं, सब लाइव कराया गया इसी साल, इसी दिसंबर जनवरी के महीने में, है ना, नवंबर दिसंबर के महीने में सॉल्व कराया गया पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। केवल दो तीन लेक्चर में एक चैप्टर कंप्लीट है, समझ लो। एक, एक लेक्चर ऑब्जेक्टिव का तो एक लेक्चर सब्जेक्टिव का, एक न्यूमेरिकल का, इस तरीके से। और वही चुनिंदा प्रश्न जो कि बोर्ड में सीधे देखने को मिलेंगे, पक्का मैं बता रहा हूं, क्वेश्चन आएंगे तो यहीं से पेपर लेके मिला लेना। हाँ हो सकता है क्वेश्चन सेम ना मिले तो घुमा फिरा के मिले, लेकिन क्वेश्चन मिलेंगे, इतना समझ लेना, ठीक है। लाइव क्लास नोट्स का पीडीएफ मिलेगा, ऑनलाइन वीकली टेस्ट रहेगा, हाँ टेस्ट सीरीज भी मिलेगा आपको इसमें, चैप्टर पूरे चैप्टर का टेस्ट सीरीज मिलेगा, स्टडी मटेरियल बुकलेट फॉर्म में मिलेगा। तो कंप्लीट सिलेबस की सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, मॉडल पेपर, गेस पेपर, पिछले पांच साल के क्वेश्चन पेपर, और इसमें सभी विषय पढ़ाई जाएगी। इतनी बड़ी टीम है, हिंदी इंग्लिश पूरा आपको मिल जाएगा, क्योंकि मैं जानता हूँ हिंदी इंग्लिश से भी परसेंटेज बनते हैं, और हिंदी इंग्लिश के इतना बेहतरीन कंटेंट इसमें चैप्टर वाइज वन शॉट है, चैप्टर वाइज वन शॉट है, है ना। आप ज्वाइन कर सकते हैं 930 577 1375 पे कॉल करके, आपको टेंशन नहीं लेना। अगर आप कुछ नहीं पढ़े हो तो बहुत बढ़िया आपके लिए बैच रहेगा। सर कितना फीस है? 599, 699 नहीं, मैं समझ लो 299 आपका इसमें इसका फीस है, और 299 रुपए से ये कम भी नहीं होगा, इतना ही रहेगा, भले आपका एग्जाम का लास्ट डेट आ जाए तो क्या है ना। ये मैं बोल दे रहा हूँ 299 इसलिए क्योंकि इसमें 180 रुपया जीएसटी है, बचेगा कितना, 120 रुपया ना, 119 रुपया, 20 रुपया बच रहा है। तो उसमें आपका एप्लीकेशन चार्ज है और ये सब इधर उधर के अगड़म बगड़म जो इंटरनेट हैंडलिंग चार्ज वगैरह हुआ है, 10 20 25 रुपया हमको मिलता है, जो कि जो मैम लोग बात करेंगे आपसे उनके लिए है, ठीक है। ये है आपका 299। आप इसमें ज्वाइन करके सभी विषय का बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। आपको नहीं कोई मॉडल खरीदने की जरूरत है, नहीं कुछ करने की जरूरत है। ये दोनों चीज़ आपको यहाँ पे बहुत बेहतरीन तरीके से मिल रही है, आपको लेट नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से ये आपके लिए बेहतरीन रहेगा, कहीं पे जाने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है, है ना। विश्वास करते हो तो करिएगा। लास्ट काम मैंने आपको जो बताया था बहुत महत्वपूर्ण काम है आप लोगों के लिए, ये है कि डेली आपको 10 से 15 पेज लिखना होगा ये जनवरी भर, इतना जान लो, क्योंकि board exam में आपको कॉपी लिखना है। अगर कॉपी लिखोगे नहीं ना तो फिर पढ़ने लिखने का कोई मतलब ही नहीं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार करने का कुछ भी मतलब नहीं, बेफालतू की चीजें हो जाएंगी। इसलिए 10 से 15 पेज आपको डेली लिखना। और लिखोगे क्या, वो जो महत्वपूर्ण प्रश्न आप यहाँ से क्लास में तैयार करोगे ना, इसमें मान लो बैच ज्वाइन कर रहे हो तो मान लीजिए एक दिन आप पहले चैप्टर विद्युत आवेश तथा क्षेत्र का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन या डेरिवेशन तैयार किया आपने, तैयार कैसे करना है, सबसे पहले ध्यान से पढ़ना है, स्कैनिंग करना है, मैंने इसके संबंध में वीडियो बनाया है। उसके बाद सोचना है क्या पढ़ा मैंने, उसको फिर लिखना है, कोशिश करना है। अगर लिखोगे ना, लिख लिखने शुरू कर दिए ना, तो एग्जाम आते आते आपका स्पीड भी बढ़ जाएगी और बढ़िया आपका प्रेजेंटेशन स्किल भी हो जाएगा और एग्जाम में अच्छे नंबर दे देगा, क्योंकि एग्जाम लिखने की प्रैक्टिस बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। ये सब चीजें आप सभी लोग कर लीजिए, ठीक है, है ना। और अगर आप सभी लोगों को और कोई समस्या आती है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। हम आप सभी लोगों के लिए एग्जाम के लास्ट डे तक खड़े हैं आपके साथ। इस बोर्ड से, इस बोर्ड से, छोटे से बोर्ड से आपके बोर्ड को फोड़ने तक की पूरी तैयारी कराने के लिए मैं तैयार हूँ। अंतिम रात तक तैयारी कराने के लिए खड़ा हूँ मैं। बस आप एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में अपने बड़े भाई से बोल दीजिएगा, बड़े भाई होने के नाते मैं आपके साथ खड़ा हूँ, बस दे मेहनत से पीछे मत जाइएगा, बस मैं इतना कहना चाहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सभी को जय माँ सरस्वती। खूब मेहनत कीजिए, कोई भी दिक्कत हो जरूर बताइए हमें।